ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क यानी कि कैंसर के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 2 September से 8 September 2024 के saptahik rashifal के बारे में। मेरा saptahik rashifal प्रमुखतः चंद्रमा की गति पे आधारित और निर्धारित होता है। चंद्रमा मन के कारक हैं और बहुत तेज़ भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। तो स्वाभाविक है कि पूरा हफ्ता जो सात दिन का होता है उसमें वो कई बार राशि बदलेंगे, कई ग्रहों के संपर्क में आएंगे, युति योग दृष्टि संबंध बनाएंगे। चंद्रमा की विशेषता यह है कि एक तो मन के कारक हैं जैसे मैंने कहा, और जिस भी भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं, इसीलिए डे टू डे एक्टिविटी पर चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। तो इन्हीं सब चीज़ों की चर्चा करेंगे, किस प्रकार से आप आने अपने आने वाले सप्ताह को प्लान आउट करें, किस प्रकार से ज्योतिष के सहायता से आप एक गाइडेंस ले सकते हैं और आने वाले सप्ताह को बिता सकते हैं, क्या अच्छा हो सकता है, क्या बुरा हो सकता है, सभी चीज़ों की विवेचना करने की प्रयास करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कर्क है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय भी बताऊंगा। शुरू करते हैं। सर्वप्रथम चंद्रमा आपके दूसरे भाव में रहेंगे दो दो तारीख को, और चार तारीख सुबह के दस तक उनका प्रवास वहीं पर रहेगा। लग्नेश है, लग्नेश का दूसरे भाव में आना अपने आप में अत्यंत शुभ धनयोग बनाता है, और चंद्रमा का भी अपने आप दूसरे भाव में आना धनयोग बनाता है। तो जो पोटेंसी है धनयोग की ओर बढ़ जाती है। और यहाँ पर बैठे किसके साथ हैं? सूर्य के साथ, जो खुद धन के धन, धन के भाव के स्वामी हैं, धनेश हैं। तो हफ्ते का शुरुआती भाग धन अवश्य आपके पास आएगा, लेकिन नहीं भूलना चाहिए कि ये कौन सा योग बन गया। ये बन गया अमावस्या दोष या अमावस्या योग, और शनि महाराज की दृष्टि भी है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रही है कि धन प्राप्ति तो आपको होगी, अवश्य धन आपके पास आएगा, अचानक से भी धन आएगा, लेकिन धन जाने की जो तीव्रता है वो भी बढ़ेगी, यानी कि आपका खर्चा भी कोई हफ्ते के शुरुआती भाग में ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि अमावस्या दोष जो होता है वो अनिश्चितता दिखाता है। अचानक से पैसा आता है, लेकिन अमावस्या दोष थोड़ा पैसा जाने का इंडिकेशन भी देता है। तो हो सकता है हफ्ते के शुरुआती भाग में ही कोई बड़ा आपको खर्चा करना पड़े, लेकिन धन प्राप्ति भी आपको अवश्य होगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। हफ्ते का शुरुआती भाग आपके लिए बहुत अच्छा ही दिख रहा है। चंद्रमा दूसरे भाव में आ गए, यानी कि अर्थ त्रिकोण, तो कार्य क्षेत्र में भी अच्छा कर पाएंगे, लेकिन पुनः अमावस्या दोष है। फोकस थोड़ा सा अपने करियर में, इवन अपने बिजनेस में लगाकर रखिएगा, बनाकर रखिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं फोकस की थोड़ी सी कमी यहाँ पर दिख रही है।
वाणी पर नियंत्रण बहुत अनिवार्य रहेगा। विषदोष बन रहा है, कभी-कभी वाणी में उदासीनता भी झलक सकती है और कभी-कभी तीक्ष्णता भी झलक सकती है, क्योंकि चंद्रमा सूर्य के साथ है, यानी कि अग्नि तत्व सिंह राशि में है अग्नि तत्व। वैसे कर्क वाले मीठा बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं, आ, लेकिन कभी-कभी जैसे मैं कहता हूँ कि वो गुस्सा गलत जगह पे दिखाते हैं, वैसा ही थोड़ा आपके साथ हफ्ते के शुरुआती भाग में हो सकता है। लेकिन धन के मामले में ठीक है, बस खर्चा थोड़ा बढ़ेगा और कभी-कभी होता है कि कोई बड़ा खर्चा करना पड़ जा पड़, पड़ जाता है और कभी-कभी वो हमारे हाथ में भी नहीं होता। घर में बहस करने से बचें। कुटुंब में विषदोष बना हुआ है तो घर में कोई भी अगर मैटर हो उस पर बहस लग रहा है कि आपको होने वाली है, अपने आप को उस कन्वर्सेशन से विड्रॉ कर लेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नवांश कुंडली कह रही है कि यात्रा के योग हैं। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्यक्षेत्र में अच्छा काम कर पाएंगे, लेकिन फोकस पर ध्यान देना है। बिजनेस बहुत अच्छा है, स्पेशली अगर मेडिसिन का बिजनेस है, फार्मासिस्ट फार्मेसी से जुड़ा कुछ बिजनेस है आपका, मेडिकल फील्ड से है, एग्रीकल्चर से जुड़ा कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ एक स्थिरता आती हुई दिख रही है। अगर आप प्रयास कर रहे थे कि रिलेशनशिप में स्थिरता आए, उसका अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। वैवाहिक जीवन सेम चीज़ मैं कहूँगा जो अभी मैंने रिलेशनशिप के लिए कही। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, थोड़ा सा गाइडेंस की आवश्यकता दिख रही है, थोड़ा आध्यात्मिक बनिए, अवश्य आपको लाभ प्राप्त होगा। मैं कई बार बताता जाता हूँ हर लग्न के लिए कि क्या विशेषता है उनकी। कर्क के लिए भाग्य स्थान बृहस्पति का है। हम मैं हमेशा कर्क वाले जातकों को कहता हूँ कि थोड़ा सा ईश्वर, धर्म, अध्यात्म के टच में रहिए, आपको बहुत मदद मिलेगी इससे। जहाँ तक सेहत की बात है, गले के रोग, आंखों के रोग, दांतों के रोग और बुरा खाना खाने के कारण, यानी कि बाहर का खाना या जो खाना आपको सूट नहीं करता उसके कारण इन्फेक्शन हो सकता है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान ही बली है, तो हफ्ते की शुरुआत में भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। जीवन को कुछ सकारात्मक रूप से अच्छी न्यूज़ भी मिल सकती है या हफ्ते के लिए कोई अच्छी न्यूज़ भी मिल सकती है। 4 सितंबर सुबह के 10 चंद्रमा आ जाएंगे आपके तीसरे भाव में, यानी कि कन्या में, और 6 सितंबर रात के 11 बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना बहुत अच्छा माना जाता है। यहाँ पर नीच के शुक्र के साथ है और नीच का शुक्र भी तीसरे घर में बहुत प्रभाव अच्छा देता है। ये एक्टिव रहने का टाइम है, आप खुद देखेंगे आप बहुत एक्टिव हो जाएंगे। तीसरा भाव ही एक्टिविटी का है, तीसरा भाव पावर का है। केतु भी अच्छा प्रभाव देते हैं, शुक्र भी यहाँ पे नीच के हैं तो अच्छा प्रभाव देंगे। और देखिए कितना प्रभाव है यहाँ पर, मंगल की दृष्टि है, मंगल योग कारक हैं, लाभेश हैं, सॉरी आपके दशमेश हैं और आपके पंचमेश हैं। दूसरा गुरु भी देख रहे हैं जो लाभ स्थान में आपके बैठे हैं। मंगल आपके कार्यस्थान के स्वामी हैं और पंचमेश स्वामी, पंचमेश है यानी कि योग कारक ग्रह बनते हैं और आपके तीसरे भाव में बैठे शुक्र को देख रहे हैं जो आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं। रुका हुआ पैसा, अटका हुआ पैसा, अटके हुए काम सारे बनेंगे, तीव्रता आएगी। आपके जो रुके हुए कार्य किसी भी फील्ड के, आप हाउस वाइफ हैं, आपके कार्य अटक रहे हैं, आप कुछ कार्य करते हैं अपना बड़े स्तर पर है, छोटे स्तर पर है, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, ये वो समय है जब कार्य बनना शुरू होंगे। जो चीज़ें अटक रही थी बनना शुरू होंगी। एक्टिव रहेंगे आप और एक्टिव रहना भी पड़ेगा आपको अगर आपको इस समय का लाभ उठाना है तो। यहाँ पर शुक्र है जो चौथे घर के स्वामी है। जो लोग प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे थे उनके लिए भी अच्छा समय है, क्योंकि चौथे से बारहवें में इतना सारा हो रहा है योग और मंगल का प्रभाव भी है, तो मंगल प्रॉपर्टी के कारक हैं, तो प्रॉपर्टी बेचने के लिए बहुत अच्छा समय है। और यात्राएं आपकी यहाँ पर भी दिख रही हैं, ऐसा लग रहा है इस पूरे हफ्ते काफ़ी यात्राएं आपको करनी पड़ेंगी। और तीसरा भाव यात्रा दिखाता है और जीवन की यात्रा को भी अंकित करता है, तो जीवन की यात्रा भी आपकी अवश्य आगे बढ़ेगी। नवांश कुंडली कह रही है कि अच्छा समय है, सपोर्ट मिलेगा आपको आपके कार्य पूर्ण करने के लिए। दशमांश कुंडली कह रही है कार्यक्षेत्र में कलीग से बच के रहिएगा, काम अच्छा करेंगे लेकिन श्रेय कोई और लेकर जा सकता है। बिजनेस बहुत अच्छा काम है लेकिन अपने आप को मेंटली और फिट कीजिए। ऐसा लग रहा है कि सब अच्छा कर रहे हैं लेकिन क्योंकि मेंटल कैपेसिटी थोड़ी सी क्षीण हो गई है उसके कारण लाभ उतना नहीं उठा पा रहे। लव लाइफ की जहाँ तक बात है बहुत अच्छा समय है, लेकिन उग्रता वाणी में बिल्कुल नहीं, इवन बॉडी लैंग्वेज पर भी ध्यान दीजिएगा। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात है आ, सब ठीक दिख रहा है लेकिन एक इमोशनल विड्रॉल दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि इमोशनल लेवल पर कनेक्शन नहीं है और ये अगर हो गया तो बहुत दिक्कत होती है। इसको लॉन्ग टर्म मत चलने दीजिएगा। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है कम्युनिकेशन पर काम करने का अवसर है। सेहत के अनुसार आपको गले के रोग तंग करेंगे, प्राइवेट पार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम तंग करेगी, नसों के रोग, बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका लग्न बली है, अत्यंत शुभ समय, क्योंकि यहाँ पे अवश्य आपका कोई बड़ा कार्य, रुका कार्य पूर्ण होगा। 6 सितंबर 11 बजे रात के आ जाएंगे चंद्रमा आपके चौथे घर में, यानी कि तुला में। और <clears throat> एक चीज़ मैंने बताई नहीं, खैर उसका कोई संबंध नहीं है, लेकिन चार तारीख को, चार सितंबर को बुध का गोचर हो जाएगा। कोई डायरेक्ट इंपैक्ट चंद्रमा से नहीं है, लेकिन मैं अंकित कर देता हूँ। चंद्रमा 6 सितंबर रात के 11 बजे आपके चौथे घर में आ जाएंगे और सप्ताहांत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का चौथे भाव में आना मिश्रित माना जाता है, क्योंकि वो लग्नेश है तो राजयोग बनाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए बहुत अच्छा टाइम है, वाहन खरीदने के लिए अच्छा टाइम है, घर में कुछ सौंदर्यकरण का काम कराना है, कार को आपको रिपेयर कराना है, कार को मॉडिफाई कराना है, बाइक जो भी आपके वाहन है उसको मॉडिफाई कराना है, बहुत अच्छा है। घर में कंस्ट्रक्शन करानी है स्टार्ट, उसके लिए अच्छा है। लग्नेश राजयोग बनाकर दसवें घर को देखेंगे तो कार्य क्षेत्र में भी अच्छा काम कर पाएंगे। सब अच्छा है, बुरा क्या है।
बुरा भी कुछ है। बुरा यह है कि यहाँ पे चंद्रमा जब भी आते हैं तो कारको भावनाशय दोष उत्पन्न करते हैं, तो सेंसिटिव रहेंगे, संवेदनशीलता बहुत रहेगी। और गुरु से भी छठे में हो गए तो ये बन गया शकट योग, और शकट योग से क्या होता है, कार्य अटकना शुरू हो जाते हैं। तो विलंबित कुछ मत कीजिएगा कि आज का काम कल पे टाला तो कल परसों नरसों तरसों हो जाएगा। ये एक चीज़ से बचना है। संबंधित संवेदनशीलता बहुत रहेगी। घर में थोड़ी बहस पुनः हो सकती है। माता जी की सेहत का ध्यान दीजिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ज़्यादा बहकना नहीं है, किसी की बातों में नहीं आना, किसी की बातों को अपने आप को अफेक्ट नहीं करने देना, क्योंकि अगर वैसे भी कर्क वाले सेंसिटिव होते हैं और कभी-कभी छोटी-छोटी बातों को दिल पे लगा लेते हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने क्या इनको कह दिया और उनको बुरा लग गया, और वो चीज़ रख के मन में बैठे रहते हैं। तब तुमने वो कहा था, फिर कभी कोई कन्वर्सेशन होगी तो बीच में निकलेगा तब तुमने वो कहा था तो मुझे बुरा लग गया। तो यहाँ पर सेंसिटिव रहेंगे, इसलिए पहला तो मैं हमेशा कहता हूँ कि जिस दिन आप ऐसा फील कर रहे हैं लोगों से ज़्यादा बात ना करें, क्योंकि कहीं ना कहीं उस टाइम पे मजाक भी लोगों को चुभ जाता है। तो सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो अपने मानसिक इमोशनल सेहत पर आपको देना है। नवांश कुंडली कह रही है कि ये समय आत्ममंथन का है। चंद्रमा लग्नेश है, चौथे घर में आ रहे हैं, आत्ममंथन का समय है। जो कुछ करना चाह रहे हैं, अचीव करना चाह रहे हैं, बैठिए, उसके बारे में सोचिए, विचार कीजिए, पेपर पे लिखिए, प्लानिंग के लिए अच्छा टाइम है। दशमांश कुंडली, कार्यक्षेत्र में कुछ पुराने कार्य पूर्ण करने का अवसर मिलेगा, कुछ रुके हुए कार्य पूर्ण करने का अवसर मिलेगा। बिजनेस की जहां तक बात है, सब अच्छा दिख रहा है, कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। बस एकमात्र नेगेटिव चीज़ है कि थोड़ा सा डिसओरिएंटेड रहेंगे, ध्यान नहीं लग पाएगा किसी चीज़ पर। लव लाइफ, अपने पार्टनर को टाइम दीजिएगा, लेकिन आपको ये भी समझना पड़ेगा कि अगर आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं हो रही तो प्रॉब्लम है कहीं पर। कभी-कभी क्या होता है, पार्टनर खुद तो सेल्फ रिस्पेक्ट दे या रिस्पेक्ट देता है अपने पार्टनर को, लेकिन उसको खुद नहीं मिलती, और ये आपके साथ थोड़ा दिख रहा है। तो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट की वर्थ आपको ही बनानी पड़ेगी। वैवाहिक जीवन ठीक है, ध्यान भटकेगा, बहुत केयरफुल रहिएगा। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, कुछ नई संभावनाएं खुलती हुई आपके लिए दिख रही है और एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव हो जाएगा। कोई अगर एग्जाम पढ़ता है हफ्ते के अंत में तो अति शुभ समय है। उपाय के स्वरूप में ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है, महादेव को बेलपत्र अर्पण करने हैं और घर में बने किसी भी मीठे का भोग लगाना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पर यदि आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।